Hair health is super important, ना केवल एस्थेटिक पर्पज़ के लिए बल्कि ये हमारे पूरे स्वास्थ्य का इंडिकेटर होते हैं। अगर हमारे स्वास्थ्य में कोई गड़बड़ी होती है तो उसका सबसे पहले प्रभाव हमारी हेयर की हेल्थ पर पड़ता है। Hair thinning, slow growth, hair fall and baldness, ये बालों से जुड़ी हुई आजकल कॉमन समस्याएं हैं। फॉर्चुनेटली बालों की इन सभी समस्याओं को आप थोड़ी सी समझदारी से बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। शाहरुख खान का ये पिक्चर हाल ही में क्लिक किया गया है। इनकी एज इस पिक्चर में लगभग 60 साल है, पर अनफॉर्चुनेटली इतने हेल्दी हेयर आपको आजकल 20 साल के बच्चों के भी नहीं मिलेंगे। अब बहुत से लोग यहाँ पर ये दिमाग लगाएंगे कि ये सेलिब्रिटीज़ हैं, they can afford expensive treatment and they can afford expensive supplement and all that, but ऐसा बिल्कुल नहीं है। शाहरुख खान ने खुद अपने एक इंटरव्यू में एडमिट किया है कि उन्होंने कभी शैम्पू इस्तेमाल नहीं किया है और ना ही उन्होंने कभी एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट पीआरपी और जीएफसी ईटीसी को लिया है। दोस्तों, मेडिकल आजकल इतना डेवलप हो चुका है कि जिसे समझकर आप अपने हेयर से जुड़ी हुई लगभग सभी समस्याओं को कंट्रोल कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं आप अपने बालों की हेल्थ को कैसे हमेशा के लिए मेंटेन कर सकते हैं, कैसे आप hair thinning, hair fall और इवन baldness रोक सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हैं। आपकी हेल्थ रिजीम को हमने तीन हिस्सों में डिवाइड किया है, जिसमें नंबर वन है topical application, number two supplements, number three avoidance और प्रिवेंशन। टॉपिकल यानी कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन में आप मेथी और राइस दोनों को इक्वल क्वांटिटी में लेकर साफ पानी में ओवरनाइट सोक करके रख देंगे। नेक्स्ट डे आप इस पानी को एक साफ स्प्रे बॉटल में भर के अपने बालों में स्प्रे करेंगे। ये सोल्यूशन तीन से चार दिन तक रेफ्रिजरेटर के अंदर रखा जा सकता है और इस्तेमाल किया जा सकता है। मेथी और राइस वाटर के फर्मेंटेशन से इसमें एक प्रोटीन जनरेट होती है जो आपके बालों की एक्सटर्नल अपीयरेंस के डैमेज को ठीक करता है और उन्हें देखने में ब्यूटीफुल और घना बनाता है। सप्लीमेंटेशन में आपको Biotin, Folic Acid और Zinc को अपनी डाइट में इंक्लूड करना है। Biotin को आप चाहे तो मार्केट से एज ए विटामिन सप्लीमेंटेशन ले सकते हैं। Biotin को विटामिन बी सेवन और विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है। Biotin के नेचुरल सोर्स की बात करें तो ये आपको डेयरी प्रोडक्ट में, मिल्क में, पनीर में काफ़ी मात्रा में मिल जाता है। नंबर टू, Folic Acid को भी आप मार्केट से एज ए सप्लीमेंट ले सकते हैं। नेचुरली Folic Acid आपको पालक में, स्प्राउट में, सीरियल्स में मिल जाता है। Zinc की अगर बात करें तो Zinc के नेचुरल सोर्स पनीर, एग और मीट हैं। इसके अलावा Zinc की टैबलेट भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप चाहें तो ले सकते हैं। ये तीनों काफ़ी सेफ़ होते हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक देखने में नहीं आए हैं। तीसरा स्टेप है प्रिवेंशन और Avoidance. इस स्टेप में आपको कुछ कॉमन प्रैक्टिसेस को चेंज करना पड़ेगा, जैसे रोज़ शैम्पू करने की आदत को आपको डिसकंटिन्यू करना पड़ेगा, क्योंकि शैम्पू में हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो आपके हेयर को डैमेज करते हैं। स्पेशली हेयर शाइनिंग प्रोडक्ट और एंटी डेंड्रफ प्रोडक्ट को आपको दूर रखना पड़ेगा। आप हफ्ते में एक से दो बार शैम्पू कर सकते हैं, वो भी माइल्ड बेबी शैम्पू से। Hair colour, hair serum, chemical base, hair shiner, gel etcetera को आपको कम्प्लीटली अवॉइड करना है। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, जिसे हम अक्सर भूल जाते हैं, आपको स्ट्रेस लेवल कम रखना है। स्ट्रेस कोशिश करें कि कम से कम लें, अच्छी नींद लें, खूब पानी पिएं और खुश रहें।